trading बहुत आसान है कि यार पहाड़ों पे बैठ के trading कर सकते हो, दिन में एक घंटा मन करे तो trading कर सकते हो, लाखों हजारों करोड़ों कमाना कोई दिक्कत की बात नहीं है। हम शुरुआत करते हैं एक लॉट से, लेकिन दिल कहता है यार इस ट्रेड में तो प्रॉफिट होना ही होना है, तो हम उस एक को दो कर देते हैं, दो को चार कर देते हैं और पता लगता है वो ट्रेड उल्टा चल पड़ा और उस पर हो जाता है बड़ा लॉस। trading में कोई अंत तो है ही नहीं, आप जितनी मर्जी पोजीशंस डालते जाओ, होगा क्या एंड में, आपकी कैपिटल ही तो खत्म होगी। stock market यानी सपनों की दुनिया, यहाँ सवा नौ बजते ही लाखों लोग आते हैं अपनी किस्मत आजमाने। कुछ बनते हैं और कुछ बिगड़ते हैं, लेकिन सबके दिलों में एक ही तमन्ना होती है कि मुझे बड़ा बनना है, मुझे करोड़ों कमाने हैं, और इसी तमन्ना के साथ शुरू होता है सबका trading का सफ़र। लेकिन क्या आपको पता है इनमें से कितने लोग वाकई ही प्रॉफिट कमाते हैं? दस में से सिर्फ एक। ये मैं नहीं, ये सेबी की 2023 की एफ एन ओ trading रिपोर्ट कहती है। तो यानी ये खेल जितना आसान लगता है उतना है नहीं, बल्कि आसान पैसा कमाने का सबसे मुश्किल profession है trading. तो ये जो एक इंसान है जो प्रॉफिटेबल है, ये क्या सही कर रहा है, या जो नौ लोग हैं वो क्या गलत कर रहे हैं, आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। हेलो, नमस्ते, आदाब। मेरा नाम Arjun Tandon है। बाय qualification मैं एक Chartered Accountant हूं, लेकिन by profession and by heart एक full time trader. मेरा trading का सफ़र मेरे स्कूल डेज में शुरू हुआ, जब मैंने अपने फादर के कंप्यूटर मॉनिटर पे शेयर्स को टिमटिमाते देखा। एक फैसिनेशन से हुई तब कि यार ये जो प्राइसेस हैं ये हिलते कैसे हैं, इनको हिला कौन रहा है। जब मैं अपनी सी आर्टिकलशिप कर रहा था KPMG में, तब ये स्टॉक्स की फैसिनेशन थोड़ी और बढ़ी और मैंने क्लोजली मार्केट को ट्रैक करना शुरू करा। फाइनली क्वालिफाई करने के बाद जब मैं PwC में गया तो वहां पे ये जुनून एक नेक्स्ट लेवल पे चला गया। मुझे याद है ऑफिस में बारह घंटे काम करने के बाद भी अगले दिन मैं सुबह जल्दी आ जाता था और पार्किंग लॉट में बैठ के trading करता था। दस बजे तक अपनी पोजीशन सेट करने के बाद ही ऑफिस जाता था। मेरी बैकग्राउंड कॉमर्स की है, लेकिन मैंने उस टाइम पे ऑप्शंस प्राइसिंग, स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटीज़ के बारे में पढ़ना शुरू करा। अ, उस टाइम पे कंटेंट यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पे कम होता था रिलेटेड टू trading, तो जो भी बुक्स मिली, जो भी वीडियोस मिले, उन्हें देखा, पढ़ा और बस कर दी trading शुरू। लेकिन आपको पता है trading से भी ज़्यादा मुश्किल क्या है? घर वालों को जॉब छोड़ने के लिए मनाना। मेरी फैमिली में कोई stock market लाइन से नहीं था, ना ही मेरा कोई मेंटोर था। तो मुझे याद है अपने फादर का रिएक्शन जब मैंने उन्हें बताया कि मुझे जॉब छोड़नी है अपनी। तो आपको पता ही है फादर्स और बेटों का ना ऐसा रिलेशन होता है कि फादर्स को बस मौका चाहिए होता है बेटों को डांटने के लिए। तो मैंने कहा जी मैं अपनी जॉब छोड़ना चाहता हूँ। कहते क्या करना है जॉब छोड़ के? मैंने कहा stock market में trading करनी है। कह रहे ठीक तो है ना तू, जुआ खेलने के लिए जॉब छोड़नी है, जुआरी से शादी कौन करेगा? मुझे याद है मेरे दादाजी एक बात कहा करते थे कि जुआ किसी का ना हुआ। यार अब सोचता हूँ तो लगता है बात तो सही कहते थे, लेकिन उस टाइम पे सर पे खून सवार था, करना था तो यही करना था। तो जिद तो थी मेरी, लेकिन घर वालों को भी लगा कि नहीं यार ये थोड़ा सा तो संकी है, पूरा पूरा दिन लगा रहता है, पैशनेट है, काम करना चाहता है। तो बस वहां से हो गया मेरा सफ़र stock market का शुरू।
वो दिन है और आज का दिन है, मैं ये बोलना चाहूँगा कि मेरे फादर मेरे बिगेस्ट सपोर्टर रहे हैं एंड बाय गॉड्स ग्रेस एक लवली सी वाइफ भी मिल गई जो कि मेरे प्रोफेशन को समझती है। तो ये तो थी मेरी कहानी, हमें बनानी है आपकी कहानी। मैं यहाँ सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से शेयर करने नहीं आया या अपने बारे में ही बात करने नहीं आया। मैं चाहता हूँ आप मुझे जो भी समय दे रहे हो वो आपके लिए वैल्यूएबल हो। मैं आपको कुछ ऐसा दे के जाऊँ जो आप अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली अप्लाई कर पाऊँ। मुझे सात साल हो जाएंगे फुल टाइम trading करते हुए, तो जो भी मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ वो एक्चुअली मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड है। मैंने बहुत से लॉसेज लिए हैं, मैंने बहुत सा टाइम बिताया है सीखने में, तो मैं जो भी आपको आज बताने वाला हूँ वो एक एक चीज़ मेरे अपने एक्सपीरियंस से आ रही है, ना कि किसी किताब से। तो चलिए आइए बात करते हैं तीन trading टिप्स की, जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो I can say for sure कि आपकी trading में इंप्रूवमेंट होगी। बट एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, इसको फॉलो रेगुलरली करना, कंसिस्टेंटली करना, अदरवाइज कोई फ़ायदा नहीं है। पहली चीज़, सिस्टमैटिक trading. अब अगर सिंपल भाषा में बात करें तो सिस्टम क्या होता है? सिस्टम का मतलब है एक सेट ऑफ रूल्स या एक प्रोसेस। अब अगर trading के बारे में बात करूं तो trading एक बहुत खुला फील्ड है। ये एक खुला मैदान है जहां पे आपके पास फ्रीडम है कुछ भी कर पाने की। आपका यहाँ कोई बॉस नहीं है, यहाँ पे आपका कोई कोवर्कर नहीं है, ना ही यहाँ पे आपका कोई कस्टमर है जो कि आपको आके ये बताएगा कि यार आपको ऐसे इंप्रूवमेंट करनी है। जो करना है वो आपको करना है, आपको खुद करना है। तो इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम trading का एक दायरा बनाएं, एक सेट ऑफ रूल्स बनाएं जिसके अंदर हम काम करें, जिसको हम बोलेंगे अपना एक फ्रेमवर्क। क्या आप भी जब मॉर्निंग में आते हो तो आपके पास कोई प्लान नहीं होता? क्या आपको पता आता है, क्या आपको पता होता है सुबह उठ के मुझे ये करना है? अगर नहीं करना तो आपके पास एक सिस्टम नहीं है, आपके पास एक प्रोसेस नहीं है, और लॉन्ग टर्म में पैसा बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है अगर आपके पास सिस्टम नहीं है। I am sure आप में से बहुत से लोग कुछ इंडिकेटर्स को फॉलो करते होंगे, कुछ प्राइस एक्शन को फॉलो करते होंगे, या कोई एक आपके पास मेथड होगा जिसके बेसिस पे आप बाय और सेल करते हो। जो भी ये मेथड है, जो भी ये प्रोसेस है, I would say please write it down. यहां है ठीक है, लेकिन उसको प्लीज लिख लो। ये आपका एक सिस्टम होगा, ये आपको गाइड करेगा कि मुझे कब बाय और सेल करना है। ये आपको रोकेगा कि यार ग्रीन कैंडल बन रही है, ओहो हो चलो बाय करो। नहीं, ऐसा करके पैसा नहीं बनेगा। You have to have a system जिसके बेसिस पे आप एंट्री और एग्जिट करो, और ये आपके होंगे रूल्स। तो आपको आज से करनी है रूल बेस्ड trading. चाहे आपका सिस्टम इतना छोटा हो कि मूविंग एवरेज पे बेस्ड हो, सुपर ट्रेंड पे बेस्ड हो या आरएसआई पे बेस्ड हो, डज नॉट मैटर, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपको सिर्फ बाय तब करना है जब आरएसआई 60 से ऊपर जाए, please write it down in front of you, ताकि नेक्स्ट मॉर्निंग आपको पता है मुझे ट्रेड लेना है तो कब लेना है। आते हैं दूसरे पॉइंट पे, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये दूसरा point one of the most important points है। अगर आप इसको रेगुलरली और कंसिस्टेंटली फॉलो करते हो तो I can say for sure आपकी trading में एक बहुत ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट दिखेगा। ट्रेड लॉग आप में से बहुत से लोगों ने सुना होगा कि बनानी चाहिए, लेकिन आप में से कितने लोग ट्रेड लॉग एक्चुअली बनाते हो? I am sure बहुत कम लोग हैं जो शाम को अपने सारे ट्रेड्स का एक रिकॉर्ड रखते हैं। अगर आप ऐसा नहीं कर रहे तो प्लीज़ स्टार्ट डूइंग दिस। कल से आप एक ट्रेड लॉग बनानी शुरू करें जहां पे आप अपने सारे ट्रेड्स को एक्सेल में डालोगे, कब मैंने एंट्री ली, कब मैंने एग्जिट ली और मेरे उस ट्रेड लेने का रीज़न क्या था। अब होएगा क्या, जब आप ये प्रोसेस एक महीने तक करते रहोगे तो आपके पास पूरा रिकॉर्ड होगा आपके सारे ट्रेड्स का। इसमें से आपको पता लगेगा कि आपके पैटर्न्स क्या हैं, आप जब सही होते हो तो किस वजह से सही होते हो, आप जब गलत हो रहे हो तो आप क्या गलत कर रहे हो। जैसा मैंने पहले कहा, आपको कोई बताने नहीं आएगा ये सब, आपको अपने लिए खुद ही ढूंढना पड़ेगा, आपको अपने लिए ये रिकॉर्ड खुद ही बनाना पड़ेगा। This is what discipline is all about और stock market में वही सक्सेसफुल है जो डिसिप्लिन्ड है। ट्रेड लॉग से याद आया, मैं आपको एक लाइफ स्टोरी बताना चाहूँगा अपने एक टीम मेंबर की। एक यंग बॉय 21 साल का, जिसने 12वीं की पढ़ाई भी नहीं करी है। उसको मेरे साथ मात्र 10-12 महीने हुए हैं ट्रेड करते हुए, लेकिन 4 महीने से उसको मैंने एक टास्क दिया हुआ है कि तू डेली अपनी परफॉर्मेंस ट्रेड लॉग में चढ़ाएगा, एक एक ट्रेड का हिसाब लिखेगा शाम को। आधा घंटा लगा के वो शाम को अपनी वो ट्रेड लॉग प्रिपेयर करता है। लेकिन आज 4 महीने बाद वो मुझे ये बता पा रहा है कि मैं ये करता हूँ तो सही होता हूँ और जब गलत होता हूँ तो मैं ये गलती करता हूँ। इस बेसिस पे आप मानोगे नहीं, उस लड़के ने 8 लाख रुपए कमाए हैं 4 महीने में। 8 लाख 1 करोड़ की कैपिटल पे 8% होता है, लेकिन एक 21 साल के लड़के के लिए वो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो ये जो प्रोसेस उसने फॉलो करना शुरू करा है उससे उसको एक्चुअली बेनिफिट मिला है और इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि please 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 start making a trade log. तीसरी टिप पे आते हैं। आप में से बहुत से लोगों ने सुना होगा risk management, कि यार रिस्क मैनेज कर लो तो trading आसान हो जाती है। लेकिन क्या है ये risk management, प्रैक्टिकली आप इसको कैसे अप्लाई करोगे? मैं आपको कुछ छोटे-छोटी टिप्स देने वाला हूं जिसको आप अपनी risk management प्रैक्टिस में लगा सकते हो। सबसे पहली चीज जो आपको risk management में करनी है वो है स्टॉप लॉस लगाना। जब भी हम एक ट्रेड एंटर करते हैं ना, तो हमारा दिमाग क्या बोलता है, यार प्रॉफिट होगा। क्या आप में से कोई सोचता है यार इस ट्रेड में मेरे को लॉस भी हो सकता है? नहीं सोचते होंगे बहुत से लोग। इसीलिए एक स्टॉप लॉस होना या एक अपने लिए लॉस लिमिट लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लॉस आते वक्त नहीं लगता और बहुत बारी वो ना दिल होप देता है आपको कि नहीं यार ऑल इज वेल, सब सही हो जाएगा, कोई बात नहीं, ट्रेड उठ के वापस आ जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो please get into the habit कि आप स्टॉप लॉस ज़रूर लगाएंगे, एक लॉस लेवल हमेशा रखेंगे हर ट्रेड के लिए। दूसरी चीज़ जिसका आपको खास ख्याल रखना है risk management में वो है पोजीशन साइजिंग। अब क्या होती है ये पोजीशन साइजिंग? आपने बहुत बार नोट किया होगा कि हम शुरुआत करते हैं एक लॉट से, लेकिन दिल कहता है यार इस ट्रेड में तो प्रॉफिट होना ही होना है, तो हम उस एक को दो कर देते हैं, दो को चार कर देते हैं और पता लगता है वो ट्रेड उल्टा चल पड़ा और उस पर हो जाता है बड़ा लॉस। पोजीशन साइजिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो डिसाइड करेगी आपका सक्सेस एज अ ट्रेडर। एक बहुत सिंपल तरीका बताता हूं आपको ध्यान रखने का कि मेरी पोजीशन साइजिंग बड़ी है या नहीं।
जब भी आप ट्रेड ले रहे हो, जो भी आपने क्वांटिटी डिसाइड करी हो, उस पर सोचो यार अगर मुझे इस ट्रेड पे लॉस लग जाता है, अगर मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, तो क्या ओके है, क्या मुझे चलेगा? अगर दिल धक धक करने लगता है, अगर आपको लगता है कि नहीं यार ये लॉस बहुत बड़ा हो जाएगा, तो आपकी जो पोजीशन है वो बड़ी है, उसको आपको रिड्यूस करना पड़ेगा। तीसरी चीज़ जिसका आपको ध्यान रखना है वो है maximum loss for the day. As an intraday trader मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये ध्यान रखना कि मैं दिन का कितना मैक्सिमम लॉस लेने वाला हूँ। trading में कोई अंत तो है ही नहीं, आप जितनी मर्जी पोजीशंस डालते जाओ, होगा क्या एंड में, आपकी कैपिटल ही तो खत्म होगी, लेकिन यही तो हमें नहीं करना। तो प्लीज़ टेक केयर कि मैं कितना लॉस लूंगा या लूंगी, एंड अपना एक फ्रेमवर्क बना लो जिसके दायरे में आप काम करने वाले हो। तो जो लॉस आपने सुबह डिसाइड कर लिया बेस्ड ऑन योर कैपिटल, अगर वो हिट होता है, done for the day, no trading any more. Market ऐसा तो है नहीं कि अगले दिन खुलेगी नहीं, अगले दिन दोबारा ट्राई करेंगे, लेकिन आज के लिए खेल खत्म। ये जो कुछ trading टिप्स मैंने आपके साथ शेयर करी हैं, system trading, trade log, risk management, please इन बातों का खास ख्याल रखें। अगर आप रख रहे हैं तो वेल एंड गुड, अगर आप नहीं रख रहे तो प्लीज़ ये अपने दिमाग में बिठा लें, ये मुझे करनी ही करनी है, otherwise success as a trader नहीं आएगा। अब ये तो बात थी trading टिप्स की, बट you know आपका सक्सेस एज अ ट्रेडर सिर्फ उन छः घंटों पे डिपेंडेंट नहीं है। बहुत कुछ डिपेंड करता है कि आप उन छः घंटों के बाहर क्या कर रहे हो। एज अ ट्रेडर आपको कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस करने पड़ेंगे जिनका इंपैक्ट आपको सिर्फ अपनी trading में नहीं, आपको अपनी ओवरऑल लाइफ में भी दिखना शुरू होगा। तो शुरुआत करते हैं इन लाइफस्टाइल चेंजेस की। सबसे पहली चीज़ जिसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा और जो हम में से हर एक को इफेक्ट कर रही है, वो है social media. Now thanks to social media आप और मैं यहाँ बात कर पा रहे हैं, and via the medium of Josh Talks बहुत से और लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर कर पा रहे हैं और अपनी जर्नी से आपको कुछ सिखा पा रहे हैं। लेकिन unfortunately there are some people जो इसका मिस यूज भी कर रहे हैं, जो आपको एक गलत इंप्रेशन दे रहे हैं कि trading बहुत आसान है, कि यार पहाड़ों पे बैठ के trading कर सकते हो, दिन में एक घंटा मन करे तो trading कर सकते हो, लाखों हजारों करोड़ों कमाना कोई दिक्कत की बात नहीं है। एज अ प्रोफेशनल ट्रेडर जिसको सात साल हो गए हैं trading करते हुए फुल टाइम, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि रियलिटी बहुत डिफरेंट है। किसी भी बिजनेस की तरह trading भी एक सीरियस profession है। अगर आप इसको टाइम इज्जत नहीं दे रहे हो तो ये आपको पैसे नहीं देगा। तो सोशल मीडिया के प्रेशर में डोंट थिंक कि trading बहुत आसान है, मैं भी इसमें पैसे बना सकता हूँ, मैं भी आसानी से कुछ खरीद सकता हूँ, मैं भी गाड़ी ले सकता हूँ। No, nothing like that. You have to stay focused and give it your all. Now आपने देखा होगा बहुत से लोग अपने trading स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं। इनको देख के लगता है यार लाखों करोड़ों कमाना तो कोई दिक्कत ही नहीं है। आपको एक रियलिटी चेक दूं, 99% जो ये स्क्रीनशॉट्स हैं ना, ये फेक हैं। आजकल ऐसी ऐसी ऐप्स आ गई हैं जो ब्रोकर के फेक स्क्रीनशॉट्स बना देती हैं। तो प्लीज़ trading स्क्रीनशॉट्स को देख के इस इंप्रेशन में मत आना कि trading बहुत आसान है। नो, कुछ कैटेगरी होती है लोगों की जिनका आपको मैं बोलूँगा यार प्लीज़ ध्यान रखना। सबसे पहली कैटेगरी पता है कौन सी है? जो आके कहते हैं मैं तो बॉटम पे बाय करता हूँ और टॉप पे सेल करता हूँ।
ये सिर्फ भगवान को पता है कि बॉटम कहाँ है और टॉप कहाँ है, और भगवान को हम नमस्ते करते हैं। तो मैं बोलूँगा प्लीज़ ऐसे लोगों के आगे हाथ जोड़ दो और इनसे मत सीखो। दूसरी कैटेगरी है जिसका आपको ध्यान रखना है, ये वो लोग हैं जो बोलते हैं भाई गारंटी दे रहा हूँ कल मार्केट यहाँ खुलेगी, या गारंटी दे रहा हूँ ये स्टॉक यहाँ ऊपर जाएगा। किसी को नहीं पता है कि मार्केट ने कल कहाँ जाना है। अगर आपको कोई एक गारंटी दे रहा है तो वो एक ज्योतिषी है, और हमें ज्योतिषी से नहीं सीखना, हमें एक्चुअली एक ट्रेडर से सीखना है। तो जो भी मैंने कहा regarding social media, please keep it in your mind. अपने आप पे इतना प्रेशर मत बना लो कि आप रियल trading कर ही ना पाओ। नाउ दूसरी टिप जो मैं आपको देना चाहूंगा वो है रिगार्डिंग फिजिकल एक्टिविटी। राकेश झुनझुनवाला हमारे टाइम के one of the most successful investors रहे हैं। You know, जब राकेश झुनझुनवाला से किसी ने पूछा आपकी वर्स्ट इन्वेस्टमेंट क्या रही है, तो उन्होंने कहा मेरी हेल्थ। trading एक बहुत स्ट्रेसफुल profession है, चाहे कोई कुछ भी कहे इसमें स्ट्रेस होना ही होना है। अगर आपको कोई ये आके कह रहा है कि यार मेरे को तो स्ट्रेस होता ही नहीं है trading में, तो या तो उसकी पोजीशन इतनी छोटी है कि उसको फर्क ही नहीं पड़ता, या फिर वो पेपर trading कर रहा है और उसका पैसा ही नहीं लगा हुआ। trading में स्ट्रेस इनहेरेंट है और स्ट्रेस को काउंटर करने का बेस्ट तरीका है workout. It does not matter आपको क्या करना पसंद है, be it gymming, sports, running, yoga, whatever it is, but please make sure आप रेगुलरली अपनी हेल्थ का ख्याल रख रहे हो, कुछ फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हो। और मेरे यंग दोस्त जो ये वीडियो देख रहे हैं, जो कि चाहते हैं trading को as a full time profession लेना, यार ये आपके लिए स्पेशली बोल रहा हूं मैं, अगर आप अपनी फिजिकल हेल्थ का ध्यान नहीं रखोगे तो आपका बर्नआउट बहुत जल्दी हो जाएगा। पाँच दस साल की बात है, उसके बाद trading नहीं कर पाओगे क्योंकि मेंटली और फिजिकली आप पे इतना स्ट्रेस आने लग जाएगा। तीसरी चीज़, trading है क्या? एक मेंटल गेम, और अगर ये सही नहीं है तो कुछ भी सही नहीं है। आपके माइंड का बेस्ट वर्कआउट पता है क्या है? मेडिटेशन। मेडिटेशन से बढ़िया कुछ नहीं है। एक काम और स्ट्रॉन्ग माइंड रखने के लिए मेडिटेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड एज अ ट्रेडर मैं बोलूंगा ये एक नेसेसिटी है। आज की डेट में इतनी सारी गाइडेड मेडिटेशन ऐप्स अवेलेबल हैं, इतने सारे गाइडेड मेडिटेशन वीडियोस अवेलेबल हैं कि आपको कुछ करना ही नहीं है। पाँच दस मिनट के लिए ईयरफोन्स लगाने हैं, बैठना है और बस अपने दिमाग को शांति देनी है। अगर आपको लगता है मेरे लिए मेडिटेशन नहीं है तो प्लीज़ पाँच दस मिनट ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस कर लो, even that will make a big impact. ये चीज़ें एक या दो दिन की नहीं होती हैं। जब आप इनको रेगुलरली करते हो, जब आप इनको कंसिस्टेंटली करते हो, तब आपको दिखता है इनका रियल बेनिफिट। मैंने आपके सामने खड़े होकर आज जो भी बोला है वो अपने दिल से बोला है, अपने एक्सपीरियंस से बोला है। ये नहीं कि कोई किताब से पढ़ के आपको बातें सिखा रहा हूँ। ये सारी चीज़ें मैंने फेस करी हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स मैंने ओवरकम करी हैं, और मैं चाहता हूँ आपका लर्निंग कर्व थोड़ा सा कम कर सकूँ तो वो भी बहुत बड़ी बात होगी। आपने मुझे अपना टाइम दिया है, I hope मैं इतनी सी भी वैल्यू एडिशन कर पाया हूँ। josh Talks को मैं स्पेशली थैंक्स बोलना चाहूँगा कि उन्होंने एक इतना बढ़िया प्लेटफॉर्म बनाया है जहाँ पे मेरे जैसे आम लोग आके आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, आपको मोटिवेट कर सकते हैं और कुछ आपको सिखा सकते हैं। Once again thank you for giving me your time. Good luck to you.
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।